एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आप सभी को जानकारी के लिए ये बता दूं कि अलॉटमेंट शिक्षकों के लिए जारी हो चुका है, लेकिन अलॉटमेंट जारी होने के बाद भी वेतन भुगतान में फंसा पेंच। मांग की गई थी राशि जो उसके अनुरूप नहीं राशि आया है, राशि आया है कम, इसके वजह से वेतन भुगतान में फंस गया है पेंच। किस जिला की खबर है और कैसे पेंच फंसा है तो पूरी जानकारी के लिए कृपया वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन अवश्य दबा दें, नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। उससे पहले मैं अपने सभी सब्सक्राइबर से अनुरोध करना चाहता हूं कि कृपया वीडियो को वॉच करें। अगर जो वॉच कर लेंगे तो आपको कमेंट करने का नौबत नहीं आएगा, क्योंकि देखते हैं बहुत से ऐसे शिक्षक हैं जो बिना वॉच किए हुए ही कमेंट कर देते हैं। तो इस तरह का कृपया नहीं करें, वीडियो को वॉच कर लें, उसके बाद अगर कमेंट करने का नौबत आता है तो आप कमेंट करें, मैं उसका जवाब देने का भरपूर प्रयास करूंगा। तो आइए चलते हैं और लेटर के माध्यम से आपको दिखाते हैं कि कैसे वेतन भुगतान में फंसा है पेंच। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर।
देखिए अब हम आ गए हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और यहाँ पर देख रहे हैं वेतन मद की राशि आवंटित फिर भी भुगतान में पेच। ये आपका हेडलाइन ही देख रहे हैं कि दिया हुआ है। आपको बता दें कि डिमांड किया गया था पचहत्तर करोड़ रुपये का और ट्रेजरी में दिखा रहा है, शो कर रहा है पचपन करोड़ रुपया ही, जिसके वजह से मुजफ्फरपुर जिला के GOB मद से वेतन पाने वाले सभी शिक्षकों का राशि का भुगतान नहीं हुआ है। किसी शिक्षक का कमेंट आया था, उसमें मैंने जवाब दिया हुआ था कि राशि कम आया है जिसके वजह से वेतन भुगतान में लेट हो रहा है। एक और कमेंट आया था जिसमें मैंने बताया था कि एक शिक्षक के द्वारा बताया गया है कि विपत्र चला गया है, लेकिन फिर मैं आपको कंफर्मेशन करके बता दूंगा। तो इस तरह कल कंफर्म भी हो गया था और पेपर में भी आ गया है कि राशि शो कम कर रहा है, पचपन करोड़ कर रहा है, जिसके वजह से जिसके वजह से वेतन भुगतान नहीं हो रहा है। तो आपको बता दे रहे हैं, देख रहे हैं ये राशि स्वीकृत कुछ और लेकिन आवंटन आया कुछ और। शिक्षकों के वेतन मद की राशि में आवंटन के बाद भी पेच फंस गया। कोषागार से स्वीकृत राशि से कम मिलने पर निकासी से इनकार कर दिया। ऐसे ऐसे में पचपन हजार शिक्षकों के वेतन भुगतान का मामला फंस गया है। मामला बिहार सरकार मद में वेतन पाने वाले शिक्षकों का यानी GOB मद का। इस शिक्षकों के वेतन आवंटन सीएफएमएस प्रणाली से होता है, लेकिन कुछ दिन पूर्व ही प्राप्त हुआ था यह राशि। परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक के प्रमंडलीय संगठन प्रभारी लखन लाल निषाद ने बताया कि समस्या आवंटन में भिन्नता को लेकर पटना से स्वीकृत जितना राशि है उतना जिले में प्राप्त नहीं हुआ है। यानी पचहत्तर करोड़ रुपया राशि स्वीकृत है, लेकिन यहाँ पर ट्रेजरी में शो कर रहा है पचपन करोड़ ही। मामला वित्तीय है इसलिए परेशान है। परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष बंशीधर ब्रजवासी ने कहा कि पाँच दिन पूर्व पटना जब सचिव से बात की गई तो उन्होंने कहा है कि मेरे सामने यह मामला नहीं आया है, इसे दिखाया जा रहा है। जो भी राशि गई है उसे निकासी करवाएं और समीक्षा कर बची राशि भेजने का अविलंब प्रयास करते हैं। जो राशि गया है उसका निकासी आप करवा लें, शेष जो राशि है यहाँ से राज्य से फिर से दिखवा कर आवंटित कर दिया जाएगा। तो इस तरह पेच फंस गया है और कब तक ये राशि आएगा इसका समय सीमा नहीं बताया जा सकता है, लेकिन इसके लिए परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष बंशीधर ब्रजवासी प्रयासरत हैं। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।